लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें अरे यह तो राठाउन है सुन सबको बोली यहां से जल्दी से निकल जाए समझा मैं यहां से निकलता हो रोक काड़ी रोक जल्दी कर जल्दी से पुटलो पुलिस की रेड़ है चल्द अमें पुलिस की रेड़ है शिवा को बोल भाग शिवा भाई पुलिस की रेड़ पड़ी है हुआ वह वह अ हो पर से चलते हैं झालव जिखनों झालव, झालव झालव झालवाया। यह झालवाया। पुँँँँ एक शुँँचः इसдеकतुप़ Feitt जए, जए, पुँट जए हुँ़ जए जएएगग 6. कि निकल गया साला कोई बात नहीं सर चीक आना तो पता चल गया न सली में काप अरो जी बिल्डिंग सील कर दो और सारा माल सब कर लो कि मार्रूम ले चलो सालों को क्या सलीम कुछ बता हैं लोगों नहीं कुछ नहीं पता मैं तो कली मुल्क था बोलने में एक्टूर है उसमें खाली लिट्रिक का दुकाने साब अपून काम धंदेवल आदमें साब लफड़े से अपून दूर रहता है तो मतलब तुम लों बिखुल नहीं ठीक है सलीम खातम कर दो सबको उड़ा दो और बोलो के इंकांटर में मारें गया है नहीं साब तुम लोगों के लिए या अखरी मोका है जो बोला है बोल दो कुछ अशर नहीं साब अभी भी मुझ नहीं खोला एक काम करो सलीम सच मुझ गोली मार दो क्या कह रहें साब लेकिन गोली लगनी नी चाहिए कान के दो इंच दूर सजानी चाहिए मैं मैं बोलता है मैं बोलता हूं साब बागी सब को भाल ले जो ये सड़ चल बोल मैं मिलेको इतना मालुम है सारा माल राजिस्तान से अंता है अब इतर कॉन सब्सक्राओ से और जोनाजी विक्टोरिया हूश में ऊसके हांजी टूरसइं टूर्स त्रिवल्स की अजन्सी अभी माल ने वाला है मेरे को बिल्कुल प राजिस्तान जाका यासा अरे ले जाओ उसको सलीम ये सर बाहित फोन करके यादव से बोलो के राजिस्तान से इंटेलिजिन्स ब्यूर की मुझे डेली रिपोर्ट चाहिए जी और पतागरो ये हाजी कौन है और नजरकोस दिन रात 24 गंटा लेकिन जब तक मैं कहूं नहीं उसको एरेस्ट मत करना ओके सर हुँँँः हुँँ ऑफ अपने कहा थे कि आप अपने दोस्त को संभाल लेंगे किन्त वो तो हाजी तक पहुंच गया हो कुम उसने विक्टोरिया हाउस पर रेट कर दी हाजी बहुत परिशान है हुकम वो कहता है कि इंस्पेक्टर सलीम को साथ मिला लेगा और आपके दोस्त को उड़ा देगा नहीं, मिर्ची, नहीं, वो ऐसा नहीं करेगा अजय को मारने में हमारा ही नुखसान है फिर क्या करे होकुम दिलाल ऐसा करो दोपारा उसकी टांग तोड़कर उसे अस्पिताल पहुचा दो ठीक होकुम जब तक पुर ठीक होगा, हमारा माल विरेन तक पहुच चुका होगा अच्छा होकुम फिर मैं जल्दी से उसे इस केस से हटवा दूँगा और सुनो हजी से याद से कहना सिर्फ उसकी टांग तोड़े सिर्फ टांग, सामजगे? हुकम अस्सलाम अलेकूम सलीमिया वालेकूम कहिए क्या कहें सलीमिया यह देखकर बहुत तकलीफ होती है कि अपना एक मुसल्मान भाई एक काफिर का साथ दे रहा है हम लोगों के खिलाफ मुसल्मान मुसल्मान का मतलब समझते हैं आप जी हाँ इसलाम को मानने वाला सिर्फ यही नहीं मुसल्मान का मतलब है मुसल्म इमान यनि जिसका इमान हर हाल में पूरे का पूरा काइम है जिसका इमान चटान की तरह मजबूत है और शब्नम की तरह पाक है कहिए है आपके पास ऐसा इमान बात करते हैं मुसल्मान की देखो सलीमिया आप बात को खामा खाम उलजा रहे हो हमारा तो उसूल है कि जी ओ और जीने दो यही बात हमने आपके एसे पीराठोड साहब को भी समझाने की कोशिश की थी पांच लाग तक देने को तयार थे हम तो आप पेसी पीराठोड को पांच लाग रुपे में खरी देंगे फिर तो अपने मुल्क की कीमत भी लगा ली होगी कितने में बेच रहे हैं आप अपने मुल्क को देखो सलीमिया हम धंदा करते हैं और धंदे में हमारा उसूल है कि किसी का हक नहीं मारते और खास तोर से अपनों का तो बिल्कुल नहीं देखो आप और मैं हम मजभ हैं आपस का मसला है आपस में ही सुल्जा लेते हैं ठेहरो मुझे तुम अपने साथ बिल्कुल मत मिलाओ क्योंकि मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ तुम मुल्क फरोशो गदार हो तुम अरे तुम जैसे चंद मुसल्मानों की वज़ा से कुछ लोगों को पूरी कौम को बदनाम करने का मौका मिलता है करते तुम लोगों भुकदना पूरी कौम को पढ़ते हैं देखो सलीमिया भाशन मत दो एक ना एक दिन तुम्हें अकल जरूर आ जाएगी समझे और वो तुम्हारे सेपी राठोर को अब तक आ चुकी होगी क्या मतलब जाओ जाकर उसे समालो अगर राठोर साब को कुछ हुआ ना तो मैं तुझे कहीं का नहीं छोड़ूँगा डोंट माइन कैसे करती हूं मैं ड्राइग बिल्कुल सही सलामत पहुंचेओ घर थैंक यू मुझको सही सलामत पहुंचा दिया लेकिन उनका क्या जो रास्ते पर घाल पड़ें अचेश अचेश प्रुक्ताप खड़ी रहे क्या कंपाँ मатьजी, जल दिया आपाँ आज। अंभम भी लाए उने फान गाल अंभम भी लाए अट यह वंशुदो अमित्हाँ, पदो प्लीस कफों के पलीस अंभम देख से प्लात आउ ऐघ दो पा आई आज मिल आइ आभ भयμά रहां जिए निकले यह से पुली साथी अजे आपको जद नगी लगी ज़िए पगड़ो बारा सेम अजे अजे नहीं नहीं लुखो अजे अजे रुख जाओ सर ये बॉर्डर के पास जितने गाउं है यहीं से हतियार ड्रग्स और बाकी सामान हिंदुस्तान लाए जाता है वहाँ ये सामान उंटों पर लाद दिया जाता है और बिना किसी सावार के उंट सामान को बॉर्डर के इस पार ले आते हैं कैसे? सर ये ऐसे उंट होते हैं जिनने खास तोर से स्मगलिंग के लिए ट्रेन किया जाता है और हाँ सर इंटेलिजन्स बिरो की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के कुछ जासूस भी वहाँ मौजूद हैं जिन में से एक है कैप्टन जावेद अब्बास जो बाहिद गाउं में शफी के नाम से रह रहा है और ये दूसरा है मेजर असलम बेग जो पिछले दिनों इंडो पार्क मुशारी के लिए खास तोर पर हिंदोस्तान आया था क्या हूँ सर? कुछ नहीं और सर आई भी वालों ने शफी का एक मेसेज टेप किया है जिससे पता चला है कि हातियारों का एक बहुत बड़ा कंसाइनमेंट दो तीन दिनों में आने वाला है तो सर हमें राजस्तान जाने के लिए बंदोबस्त करना चाहिए हाँ मैं डी सीपी साब से बात करता हूँ मुझे भी तुमसे बात करनी है सर जड़ा अंदर आओ पैर में क्या हुआ कुछ नहीं सर देखो राटोड अगर अगर तुम्हें ये केस हैंडल नहीं करना था मुझे से कहते हैं मैं तुम्हें आच्छी पोस्टिम के लगवा देता यह आप क्या कह रहा है सर ठीक कह रहा हूँ एक तरफ तुम मिमानदारी का ढूंग करते हो और दूसरी तरफ कमाई वाली जगह की पोस्टिंग के लिए उपर से सिफारिश करवाते हो सर मैंने कोई सिफारिश नहीं करवाई तो फिर मेरे पास उपर से orders कैसे आ गए मुझे सर में लगता है सरम इस नहीं विजए से साजेश मैं केस को सॉल्फ करने के बहुत करीब हूँ और इस के मुझे फोरण राजस्थान जाना है बिलीव मी सर मुझे भुरुसा कीजी कोई मुझे से हिटवार है थ MissAir मु जाने दीजी प्लीज ठीक है तो फिर ये orders मेरे पास ही रहेंगे समझा तुम्हे ये orders मिले ही नहीं थैंकिज सर नहीं नहीं जाने दूगी बे नहीं करने दूगी है नोकरी, नहीं चाहिए ऐसे नोकरी गोली लगी नहीं सुना मा मेरा जाना ज़रूरी है मा क्यों ज़रूरी है और कोई ओफिसर नहीं जाने के लिए उसे नहीं हमला हुआ अगर कुछ हो जाता तो अरे मेरी बात सुन रहे हैं कि मेरी कोई परवाई नहीं है दिखो देखो किसे चल रहा है अब तक पैर भी ठीक नहीं हूँ और राजिस्तान जाना है इसे अब मैं किसी की नहीं सुनूंगी अरे उसे रोको कोई कोई रोकता क्यों नहीं मैं ही बोले जा रहे हूँ डॉंट मैंड नहीं जाने दूंगी मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी एक बिटा तुम्हें खुचुकी है नहीं जाने दूंगी मैं तुम्हें नए जान देदूंगी मैं आपनी जान देदूंगी